तो भारत पाक युद 1971 का विजदीवस है आज और पेडृम लरेनर मोधी ने शहेदों को शरध्धाजली भी दी है और यूपी के सिम योग बंगलादेश का निर्मार्ट तो 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों ने किया था सरेंडर इस दौरान और भारत पाथ यूद 1971 का आज विजय दिवस है जिस दौरान तमाम सैनिकों ने पाकिस्तानी सैनिकों ने सरेंडर किया था और शहीदों के योगदान को याद करते हुए PM मोधी औ और सियम योगी अरितनाथ ने शहीदों को नमन करते हुए याद किया है श्रधान जुलियर पित्वी में तो इस यूदि के बाद ही बंगलादेश का निर्मार किया था और 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों ने इस दौरान सरेंडर किया था पियम नरेन रमोधी ने अपने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर ये पोस्ट लिखा है कि आज विजय दिवस पर हम उन तमाम बहादुर नायकों को हार्धिक शुरधांच लेयर पिक करते हैं जिन्होंने 1971 में निर्नायक जी सुनिश्वित करते हुए करतव से भारत की सेवा की और उनकी वीरता और समर्पन राष्ट के लिए अत्यंत गौरफ का स्वोत हैं उनका बलिदान और अचूज भावना हमेशा लोगों के दिलों और हमेशा देश के इतिहास में अंकित रहेगी और भारत उनके साहस को सलाम करता है और उनकी अदम में भाव करते हुए उन्हें इस्वरदांजली दी है जैसा कि आज विजय दिवस है और इस खास मोगे पर समस्त देश वासी आज श्रहीदों को याद करते हुए देश के कौने कोने में श्रदांज रिया पित कर रहे हैं इसी कड़ी में पीम नरीन मोदी ने भी आज विजय दिवस क के मौके पर अपने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर ये पोस्ट करते हुए शहीदों को श्रदांजली दी है और उन्हें याद किया है तो इस दिन भारत ने पाकिस्तान को युद में हराया था YACM योगिया रितनात ने भी अपने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए शहीदों को नमन किया है YACM योगिया रितनात ने भी आज तमाम शहीदों को याद किया है और उन्हें श्रदांजली अर्पित की है तो YACM योगिया रितनात का ये पोस्ट सामने आया है सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर उन्होंने ये पोस्ट किया है और उन्होंने लिखा है कि भारतियर सश्यस्त्र रवलों की वीरता और उनकी नेशन फर्स्ट हावना के प्रतिफल विजय दिवर्स के गौरफ शाली मौके पर माभारती के अमर सपूतों को शश्यत नमन भारत पाफ युद्ध उन्निस सट्टर का आज विजय दिवस है और इस दौरान 93,000 पाकिस्तानी सेनिकों ने सरेंडर किया था और आज एक दिन हमारे तमाम भारतिये सेनिक भी शहीद हो गए थे जिसके चलते आज पेम नरेन मोदी और पेम योग्यार इतनात ने उन तमाम शहीदों को याद किया है और विजय विजय के तमाम और दिगज नेता भी आज शहीदों को नमन करते हुए उन्हें याद कर र